हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. Video को पूरी तरह देखना एंड अच्छा लगे तो वहाँ Like share and subscribe करना। दोस्तों आज हम बात करेंगे SBI में डिपॉजिट interest certificate को कैसे डाउनलोड करेंगे। दोस्तों अगर आपके पास SBI की saving account and F D account है तो ये जानना जरूरी है कि एक पूरा फाइनेंशियल ईयर में आपको बैंक ने कितना इंटरेस्ट दिया है एंड इसको deposit certificate deposit interest certificate कहते हैं। आप इसे ऑनलाइन पे यानी नेट बैंकिंग के जरिए जान सकते हो, इंटरेस्ट सर्टिफिकेट को डाउनलोड भी कर सकते हो। तो आइए जानते हैं इसको कैसे डाउनलोड करेंगे। पहले आपको SBI की नेट बैंकिंग के पेज में आना है। Then आप अपनी यूजर नेम एंड पासवर्ड देके अपनी अकाउंट को लॉगिन कर लीजिए। Then इसके होम स्क्रीन के ऊपर में एक थ्री लाइन है तो उस पर Click करें। Then यहाँ पे ई सर्विस नाम के एक ऑप्शन मिलेगा तो उस पर Click करें। अभी आपको ई सर्विस रिलेटेड कितने सारे ऑप्शन आ जाएंगे। अभी यहाँ पे माई सर्टिफिकेट नाम के एक ऑप्शन है तो उस उसके ऊपर Click करें। Then यहाँ पे इंटरेस्ट सर्टिफिकेट और डिपॉजिट अकाउंट का एक ऑप्शन है तो उस पर Click करें। Click करने के बाद आपकी अकाउंट के नंबर, ब्रांच एंड सभी डिटेल आपके सामने आ जाएगा। Then नीचे व्यू और डाउनलोड इन पीडीएफ का एक ऑप्शन मिलेगा तो उस पर Click करें। Click करने के बाद आपका डिपॉजिट interest certificate download हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो आपकी एक फाइनेंशियल ईयर में आपको कितना इंटरेस्ट पेड हुआ है एंड उसके साथ कितना टैक्स भी डिडक्ट हुआ है, ये भी आप जान सकते हो। दोस्तों यहाँ पे आप अपनी सेविंग अकाउंट की एंड एफडी अकाउंट की दोनों अकाउंट की आप अपनी इंटरेस्ट सर्टिफिकेट को देख सकते हो। दोस्तों यहाँ पे आप डिपॉजिट interest certificate के अलावा home loan interest certificate, tax credit statement, education loan interest certificate and tax deduction certificate भी देख सकते हो एंड उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। तो दोस्तों ये रहा SBI interest certificate को डाउनलोड करने का एक प्रोसेस। तो ये वीडियो कैसा लगा अपनी कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो वहाँ Like share and subscribe करना। Thank you for watching.